नमस्कार मित्रो, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सबी का बहुत बहुत स्वागत आज मैं आपको एक मोटिवेशनल स्टोरी सुनाने जा रहा हूँ आखिरी प्रयास एक समय की बात है, एक राज्य में एक प्रतापी राजा राज करता था एक दिन उसके दरबार में एक विदेशी आगंतुक आया और उसने राजा को एक सुन्दर पत्थर उपहार स्वरूप प्रदान किया राजा वह पत्थर देख बहुत प्रसन हुआ उसने उस पत्थर से भगवान विश्णू की प्रतिमा का निर्मान कर उसे राज्य के मंदिर में स्थापित करने का निर्णे लिया और प्रतिमा निर्मान का कार्य राज्य के महामंत्री को सौब दिया महामंत्री गाव के सर्वस्रेष्ट मुर्तिकार के पास गया और उसे वहाँ पत्थर देते हुए बुला, महराज मंदिर में भगवान विश्णु की प्रतिमा स्थापित करना चाहते है, साथ दिवस के भीतर इस पत्थर से भगवान विश्णु की प्रतिमा तयार कर राज महल पहुचा देना, इसके लिए तुमें पचास स्वर्ण की बात सुनकर मुर्तिकार खुश हो गया, और महा मंतरी के जाने के उपरांत प्रतिमा का निर्मान कार्य प्रारंभ करने के उद्देश से अपने ओजार निकाल लिये, अपने ओजारों में से उसने एक हतोडा लिया, और पत्थर तोडने के लिए उस पर हतोडे से वार करन लगा किन्तु पत्थर जसका तसरा मुर्तिकार ने हतोडे के कई वार पत्थर पे किये परंतु पत्थर नहीं तूटा पचास बार प्रयास करने के उपरांथ मुर्तिकार ने अंतिम बार प्रयास करने के उद्देश से हतोडा उठाया किन्तु यहां सोचकर हतोडे पर प्रहार करने से पूर्व ही उसने हाथ खीच लिया कि जब पचास बार वार करने से पत्थर नहीं तूटा तो आप क्या तूटेगा वह पत्थर लेकर वापस महामंतरी के पास गया और उसे यहां कहकर वापस कराया कि इस पत्थर को तोड़ना नामुग की नहीं. इसलिए इससे भगवान विश्णु की प्रतिमा नहीं बन सकती. महामंतरी को राजा का आदेश हर स्थिति में पूर्ण करना था. इसलिए उसने भगवान विश्णु की प्रतिमा निर्मित करने का कार्य गाव के एक साधारण से मुर्तिकार को सोब दिया पत्थर लेकर मुर्तिकार ने महामंतरी के सामने ही उस पर हतोड़े से प्रहार किया और वह पत्थर एक बार में ही तूट गया पत्थर तूटने के बाद मुर्तिकार प्रतिमा बनाने में जुड गया इधर महामंतरी सोचने लगा कि काश पहले मुर्तिकार ने एक अंतिम प्रयास और किया होता तो सफल हो गया होता और पचास स्वरन मुद्राव का हगदर बनता इससे हमें क्या सीखने को मिलता है मित्रो हम भी अपने जीवन में ऐसी परिसित्यों से दोचार होते रहते हैं कई बार किसी कारियों को करने के पूर्व या किसी समस्या के सामने आने पर उसका निराकरण करने के पूर्व ही हमारा आत्म विश्वास दगमगा जाता है और हम प्रयास किये बिना ही हार मान लेते हैं कई बार हम एक दो प्रयास में असफलता मिलने पर आगे प्रयास करना छोड़ देते हैं जबकि हो सकता है कि कुछ प्रयास और करने पर कार्य पूर्ण हो जाना या समस्या का समादन हो जाता। यदि जीवन में सफलता प्राप्त करनी है तो बार बार असफल होने पर भी तब तक प्रयास करना नहीं छोड़ना चाहिए जब तक सफलता नहीं मिल जाती। क्या पता जिस प्रयास को करने के पुर्व हम हात खिच ले वही हमारा अंतिम प्रयास हो और उसमें हमें काम्याबी प्राप्त हो जाए धन्यवाद मित्रो